यहां की फेंटा केस्ट टेस्ट फेंटा जाह सही है हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू आर चैनल और आज हम बैटे हैं पालो लेंप पे फिशर मेंपे फिशर मेंपे ऐसे अल्रेडी हम इसका वीडियो बना चुके हैं बट पहला जो हमने वीडियो बनाया था हूँ जो नॉर्मल मैकरल वाली थाली होती है उसका बनाया था बट आज जो हम बनाने वाले अच्छी चीज क्या है यहां पर इनके पास बड़ी पार्किंग है अगर आप खाना इधर खाते हो तो पार्किंग कॉंप्लिमेंट रही है उसके साथ तो चलो वीडियो शुरू करते हैं और पढ़ता कहां पर है यह जो मार्केट रोड है पालूलम का उसी पर पढ़ता है जाते बखत आपको लेफ्ट एंड पर पड़ेगा और मैं गूगल मैफ लिंक दे दूंगी नीचे तो आप ट्रैक करके भी आ सकते हो तो जब आप यहां पर आते हो यह मार्केट रोड है साइड में और उस पर आपको इस तरह का बोर्ड दिखेगा लगा हुआ और यहां से अप चलते हैं इनके अंदर की तरफ तो यह इनकी पर पार्किंग रहा जाता है दोनों तरफ इधर की तरफ आप बाइक्स बगरा इस कर सकते हो काफी बड़ी पार्किंग है अगर आप फूड कहते हो तो फिरी है और अगर आप फूड नहीं लेते हैं पर तो फिरी यह सायद पे करते हैं उसका यह उपर इनका कुछ बोर्ड है थोड़ा एम्बेंस वगरा काफी अच्छा बना हुआ है एंड सामने इनका कि यहां की फेंटा के टेस्ट फेंटा जैसे ही है तो तुझे क्या नमक चीनी निम्बू सब चाहिए था इसमें डाल दो क्या जाता है तो आज का रिविव न मैं नहीं बताने वाला आज का रिविव मोनिका रक्षुई बताएंगे क्योंकि पालूले मैं अपने घर के पास और यहां से होटो पकड़ो अगर पोच जाओ एकदम कोई टेंसर नहीं है तो यहां पर कोई टेंसर नहीं होती है तो फिसर मैन वैसे अपना पहले से आते जाते रहते हैं तो आज मैं तो अपना दो चार पैग लेकर सेट होने वाला हूं तो किंग फिश थाली अपनी आचुकी है इसमें क्या आया है इधर से शुरू करती हूं यह एक सबजी है किश्मूर किंग फिश का स्टीक है काफी बड़े साइज का है आपकी हो गई फिश करी और कोकम और चपाथी सैलेड जी आया है और यह आ इगे चिकन थाली ने भी इन bare रिवे है जो सब्जी है उसमें भी पत्ता गोभी कि सब्झी है और से वालेड और कोकम और राइस और चपाथी बड़ेश का दोनमें और दोनों का प्राइस चिकन थ तो चलो अभी खाना शुरू करते हैं और देखते हैं किसका टेस्ट कैसा है तो मैं चिकन ग्रेवी टेस्ट करने वाली हूं पहले क्योंकि मैं एक्साइटेड हुई है करने के लिए और विकास मैंने कैसा किंग फिश्ट जो स्पेशल थाली है वो इनकी पहले से ट्राइ करी कि अग्रुप देश्ट करने के लिए बोल रहे हूं कि अधर सब्जी में हलका सा मीठा होता है तो वह देखना चाहरी हूं मीठा है कि नहीं है कि ने मीठा नहीं चैटपटी है यह बी किश्मूर मैं टेस्ट नहीं करूगी कि इसमोर मैं हर्वेंदर को बोलूगी क्याने के लिए कि अधिक्ति के तो मैं यह ग्रेवि क्या है कौन सी फिश पिश्करी ट्राय मारता हूं यह भी अच्छी है चटपटी सी है और मैं के स्टीक का भी पीस्ट्राय मालता हूँ हो गया हो गया और तब तक ग्रेवी का न मैंने भी एक स्पून ट्राय कर लिया अच्छी लगी मिरको टेस्टी लगी एकदम और इसने स्टीक खाया है किंग फिश का तो इसको पूछती हूं अभी अच्छा है इस्टीक यह रवा बहुत अच्छे से लगा है इसमें रवे पर में पो कैसे वह अच्छा भी लग रहा है मुझे चटपटा थोड़ा सकम लगा पर गोवा में अगर आके जैसे फिश में कोई भी किसी भी फिश को रवा फ्राय करोगे तो हल्की सी फिक्की होती है मतलब वह बहुत जादा मसाले वगर उसमें नहीं होते बस हल्का सा मैरिनेट करते उसको रवा लगा के फ्राय कर दे अच्छा है इनका कोकम और इसमें मीठा बिल्कुल नहीं डाला है यह अच्छी बात है तो यह ना खट्टा ऐसा टेंगी वाला टेस्ट देता है और अब मैं हर्वेंदर को माइक देने वाली हूं सो देट वो किश्मूर टेस्ट करके बता सकें कि नौर्ट इंडियन टेस्ट है इसका बिल्कुल तो मैं भी बता चुकी हूं कुछ नया बताना कुछ नया और क्या बताओ तुमने जो मेरे दमाग में आए वो तुमने पहले ही बता दी है तो बताओं क्या तो फूड तो अपना हो चुका है बट सायद हम लोग न जल्दी आ गये थे अभी देखो यहां पर पूरा फुल हो गया है रेष्ट्रो तो मैं दिखाता हूं एक बार आपको यह इदर देखो पूरा फुल हो रुका है सारे टेवल्स बर गये तो काफी लोग आते हैं इदर की तरफ और काफी मतलब फूड भी अगर क्वालिटी बताओं त टेश्ट भी बहुत अच्छा है यहां का तो जो यह फिसर्मन रेष्ट्रो यह बड़े ग्रूप जितने भी आते हैं यह उनको भी और्गनाइज करते रहते हैं यहां पर जैसे क्या यह बड़ा अभी बाइकर्स का कोई ग्रूप आया हुआ हुआ है तो पूरा यहां पर ख